Good morning students. Today in this video I am going to discuss the questions of page number 40 of chapter 4 Tick Tick Tick. Now let us start. How many minutes can these activities take? Make a guess and then check at home. यहाँ पे आपको कुछ एक्टिविटीज़ दिए गए हैं जैसा कि आप पिक्चर्स में देख रहे हैं, और बताना है कि इस एक्टिविटी को करने में कितना समय लगता है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका बॉइलिंग वन लीटर मिल्क, तो वन लीटर मिल्क को बॉयल करने में कितना समय लगता है, तो लिखेंगे अबाउट फाइव मिनट। सेकेंड है फिलिंग ए बकेट, बकेट को भरने में कितना समय लगता है, तो अबाउट थ्री मिनट या टू मिनट, जितना समय लगता होगा आपको वो लिखना है। फिर स्वीपिंग योर रूम, आपको रूम को साफ करने में कितना समय लगता है, तो अबाउट फाइव मिनट। तो इस तरह से आपको इस कॉलम को कंप्लीट करना है। Activity time, in one minute how many times can you, आपको बताना है कि एक मिनट में आप कितनी बार ये काम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका ए, स्नैप योर फिंगर, आप अपने फिंगर को कितनी बार स्नैप कर सकते हैं, तो आप अपने आपको देखिएगा कि कितनी बार आप फिंगर को स्नैप कर सकते हैं। तो मान लीजिए अगर आप फिफ्टीन टाइम्स करते हैं तो लिखिएगा यहाँ fifteen times, T I M E S times. Next है आपका question number B, skip a rope. Skip a rope आप कितना देर करते हैं वन मिनट में, ट्वेंटी टाइम्स या थर्टी टाइम्स, जो भी करते हो आप वो लिखेंगे। थर्टी टाइम्स करते हैं तो लिखिएगा thirty times. Jump up and down, jump up up and down कितने बार करते हैं, फोर्टी टाइम्स या फिफ्टी टाइम्स, जितने बार आप करते होंगे वो लिखना है। नेक्स्ट आपका डी, आप इसको कंप्लीट करेंगे और कुछ फन एक्टिविटीज इस कॉलम में आपको पूरा करना है। Now come to the next question. Here is another challenge for you, how long can you. यहाँ कुछ और दूसरे चैलेंज दिए गए हैं और आपको बताना है कि आप इसे कितने समय में करते हैं। ए, स्पीक नॉन स्टॉप, आप जो है कितनी देर बोल सकते हैं बिना रुके हुए, तो आप देखिएगा कितनी देर बोल सकते हैं, तो यहाँ लिखिएगा टू मिनट या वन मिनट, जितनी देर आप बोल सकते हैं नॉन स्टॉप, तो वो बताना है। स्टैंड ऑन वन लेग, एक लाख एक टांग पे आप कितनी देर खड़े रह सकते हैं, तो मान लीजिए अगर थर्टी सेकेंड रहते हैं या वन मिनट, जितनी देर रहते हैं आप वो लिखना है। सिंग आ विथआउट ए ब्रेक, आप कितनी देर आ कर सकते हैं बिना ब्रेक के, तो वो बताना है आपको। तो मान लीजिए अगर आप वन मिनट करते हैं या टू मिनट, तो वो आपको इसमें कॉलम में भरना है।
Come to the next question, how long do you take to, अब आप कितने समय लगाते हैं? Run a 50 metre race, 50 metre race को कंप्लीट करने में आप कितना समय लगाते हैं? तो मान लीजिए अगर 50 मीटर रेस को कंप्लीट करने में आप 4 मिनट या 5 मिनट जो भी लगाते हो, आपको यहाँ लिखना है। Question number B, collect 50 pebbles from the ground. 50 pebbles को कलेक्ट करने के लिए ग्राउंड से आप कितने समय लगाते हैं? अबाउट 2 मिनट या 3 मिनट, जो भी आप लगाते होंगे वो लिखना है। Question number C, count 1 to 100, एक से 100 तक गिनती करने में आप कितना समय लगाते हैं तो वो बताना है। तो मान लीजिए अगर आप 1 मिनट लगाते हैं तो लिखेंगे 1 minute. Come to the next page number. Let's look at a clock again, solve this one. चलो फिर से आप लोगों को क्लॉक देखना है और कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Question A, question number A, the minute hand started from 2, how many minutes will it take to come back to 2 again. आपको कह रहा है क्या कि मिनट हैंड जो है स्टार्ट करता है कहाँ से? 2 से, और फिर वो वापस 2 पे पहुँच जाता है। तो बताना कितने समय मिनट हैंड मूव किए। तो 2 से चलना शुरू किया, 2 पे फिर पहुंचा, तो कितने मिनट मूव किए? तो लिखेंगे it takes, it takes 60 minute, यानी कि एक नंबर को फिर दोबारा आने में उसको कितने समय लगेंगे? 2 से चलना शुरू किया है और 2 पे फिर पहुंचा है तो 60 मिनट। तो लिखेंगे यहाँ पे आप लोग it takes 60 minute as it makes one rotation in 60 minute. Question number B, what happens to the hour hand, does it also moves, how long will it take to move from one number to the next. आपको बताना है आवर हैंड के बारे में, क्या ये भी मूव करते हैं? How long will it take to move from one number to the next, और कितने समय लेते होंगे एक नंबर से दूसरे नंबर में जाने में। तो हम लोग जानते हैं hour hand shows, hour hand क्या शो करते हैं? आवर इन वॉच। तो लिखेंगे hour hand shows hour in watch, so it takes 1 hour to move from one number to the next one. ठीक है, तो ये एक घंटे का समय लेते होंगे एक नंबर से दूसरे नंबर में जाने के लिए। Question number C, look around you and list the activities that take about 1 hour to complete. यहाँ कुछ आपको एक्टिविटी देखने हैं अपने चारों ओर और बताना है। यहाँ पे कुछ एक्टिविटी दिए गए हैं और आपको बताना है कि एक घंटे में कौन-कौन सा आप एक्टिविटी कर सकते हैं। तो 1 नंबर में आप क्या लिखेंगे? Going to school and come back. 2 number में क्या लिखेंगे? Completing 1 chapter of math. Third में वॉशिंग द क्लॉथ्स। फोर्थ में Drawing a picture, fifth में क्लीनिंग द हाउस. इस तरह से आप कुछ भी लिख सकते हैं जिसको आप एक घंटे में कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ हमने कुछ बता दिया एग्जाम्पल्स और आपको कुछ अपने से करने हैं। How long does it take to cook dinner at home? More than an hour, less than an hour. आपको कुछ एक्टिविटी दिए गए यहाँ पे कि कितने समय में आप डिनर को अपने घर पे बनाते हैं, तो बताना है यहाँ पे मोर देन एन आवर और लेस देन एन आवर। तो about more than an hour होगा, तो मोर देन एन आवर पे आप लोग टिक करेंगे। Ask your father if he can cook as fast as your mother does. अब आपको अपने पिताजी से पूछना है कि क्या वे आपकी माताजी के जैसे फास्ट खाना बना सकते हैं, तो यस या नो। तो क्या होगा इसमें? No. Which games take less than an hour to finish? कौन से गेम को आप एक आधे एक घंटे से पहले आप फिनिश कर सकते हैं, लेस देन एन आवर। तो उस गेम का आपको नाम लिखना है जिसको आप लोग आधे घंटे से एक घंटे से कम में फिनिश कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा आपका? लॉन्ग जंप। तो यहाँ पर कुछ एग्जांपल आप लिख दीजिएगा, long jump, high jump, comma high jump, relay race, swimming. इस तरह से आप कुछ एग्जांपल लिख दीजिएगा, relay race and swimming E T C. How long does a football match take? आपको बताना है कि एक फुटबॉल मैच कितनी देर का होता है, तो अबाउट 90 मिनट्स। तो लिखेंगे the duration of football match is 90 minutes. My dear students, this is over for today, and in the coming video we will continue the next page number. Till then, keep watching my video. Thank you.